एक असुक सुंदरी और दूसरी है देव सेना ये ये दोनों बल लवस्था कि रहती है दोनों छोटी है बस देव सेना का सबसे बड़ा जो क्रम है वो एक प्रवल है कि अपने केशों से सेना तयार कर लेती है और सारी सेना को एक छण में सम्मुक में प्रगट कर देती है यु महाराज, इंद्र युद्ध करने के लिए जा रहे थे और इंद्र की धर्म पतनी ने इंद्र से कह दिया था मैंने सुन र काहे कि देव सेना के पास में आप जाते हो और देव सेना से जा कर कहते हो कि तू सेना भेज दे कि अंद्र की पतनी कहती है इंद्र की पतनी कहती है इस्तरियों में थोड़ा सा कि घर्षा का बाव होता है थोड़ जादÁ होता है तुड़ जादा होता है पुरूस्की अपेक्षा, सब्सक्रिक्स कुर्षों में इर्षा नहीं होती हु徹 до कम्पेटिशन ऐसा हो गया हुए इंत्री खोद कर्याखब है वो नारी में फ्त्री में थोड़ा होता और है acting is parallel a pathu ü एच्ट को जादा पूचले बड़िय। Jadi को नुछ। तो छोटी पूचले तो बड़िय। ीजिय॥ तो ये ये थोड़ी इडशाद इंद्र की धरमपतनी ने कहा यदि आपको युद्ध के मैदान वे अगर आप हारते हो तो मैं आऊंगी आपके लिए युद्ध करने के लिए आप देवसेना के पस नहीं जाओगे आप देवसेना के सम्मुक्वेना जाएगा इंद्र की पतनी कहती है कि आपको देवसेना के पास जाने की जरुवत नहीं है और देवसेना के पास ना जाकर युद्ध में अगर आपकी हार होती है तो मुझे बुलाना मैं सेना लेकर आऊंगी महाराज सास्त्र कहता है जब इंद्र हारने लगे युद्ध को तब उन्हे अपनी पतनी को बुलाया जब पतनी को बुलाया खवर पर खवर पोचादी पर इंद्र की पतनी नहीं आई पिर खवर पोचाई इंद्र की पतनी नहीं आई बारम बार इंद्र की पतनी नहीं आई बारम बार इंद्र खवर पोचा रहें कि सेना हार चुकी है धर्म पतनी नहीं कहा था मुझे बुला देती है मैं सब कर दूंगी ना तो मुझसे तो बोलो मैं तयार बैठी हूं सब करने के लिए और जब करने का टाइम आता है तो मालूम पड़े छट पे जाके अराम से बालों में में अधि लगा के बैठी रहे अधिक थत करने का जब शमय आइ तब हुआ अः गजव ना मैं मैं कर दूंगे ना कि मैं मैं हूँ टूंगी तो मुझसे तो ऑॉला करो मैं मैं करूंगी और ना कि भूलो अपतीने सोचा चलो इससे बोल देंगे अब इसको कोई काम बताओ तो ये फिर चिलागे जोड़ी तुमारे बाप के नो कर लगे हैं हमी हम करें घर में और भी तो लोग हैं उनसा तो कहता ही नी करने का अब पती बोला तू ही बोली कि मैरसे तो कहते ही नी और तेर से क तो क्योंकि में नोकर लगी, रामभडी आपते महराद, सबसे यादा हालत खराब तो पती होगी है, एक पती वीचारा पत्नी को लेके गार्डन में घुमने गया, गार्डन घुमने गया, तो सामने से कुत्ता आगिया, बड़ा सारा भायंकर, अब कुत्ता इनके सामने आए, पती को लगा, ये मेरी पत्नी को काट खाएगा, और पत्नी को लगा, ये मुझे सही में काट खाएगा, अब क्या करें, कुत्ता आगे आता जाए, पती और पत्नी ने हाथ पकड़ा थोड़ा सा पीछे हटे, पती को लगा, ये कुत्ता मुझे काट खाएगा, पर पत्नी को काटना चाहिए क्यों क्योंकि अगर ये पत्नी को काट गया तो कल बच्छ कर टिफिन कौन बनाएगा पच्छ को तैयार कौन करेगा पुत्ता ओपासमे ही आया, पती ने हाथ पकड़के पत्uplी को पीछे करा पुत्ता जैसे ही लपक ट्राया पत्नी को गोधी मे उठा लिया splits मेरे बढ़कों को काट ले पर इसी को नहने Kit पती ने पत्ती को गोधी मे उठाया। कुत्त है भाग गिया। कुट्टा भागा इसने पत्नी को नीचे उतारा पत्नी चिला के बोली तुमारे जैसा आदमी नहीं देखा दुनिया के लोग कुट्टा भागाने के लिए पत्थर उठाते तुमने मुझे उठा लिया अब ता भी चारे अच्छा सोचत तो बुरा हो गया अब किस्मत में यस के लिखा तो का करो स just all कि इंड कर तर गां इंडर का राया हैं इंडर की पत्नी नहाँ कि तुम किसी को मत बुलाना मुझे बुलाना मैं सारी सेना लेका राओंगा आदा तो युद्ध में लड़ रहे, सेना समाप्त होती जा रहे, और पतनी के पास खवर पोचा ही तू सेना ले किया, पतनी मालूम पड़े, वो तो बढ़िया चोटी कंगा कर रहे, पतनी को चार वार जाके के दिया, इंद्र महाराज बुला रहे, सेना ले कर आओ, सेना ले को बुल दो, जब इंद्र की धर्म पतनी सेना लेकर नहीं पहुची, इंद्र हात जोड़, कर निवेदान करे, हे ते ओ सेना प्रगठ्ठों, छोटी सी कन्या, दोड़ती हुई, सामने आओ, दोड़ती थी. चोटी सी कन्या और वो कन्या दोडती हुई सामने जब आकर खड़ी हुई इंद्र ने कहा देव सेना जी कर्पा करो सेना समाप्त हो गई है आप सेना का निर्मान करिए देव सेना ने उसी समय पर सरोवर में कुंड में जाकर इसनान करा इसनान करकर बाल को जो छिटा जितनी भूंदे पानी की गिरी उससे सेना उत्पन हो गई और इंद्र के युद्ध में इंद्र की विजे परता प्राप्त करा दी परदान करा दी कि शिवक्रिपालू की दया इतनी थी महाराजी कि यह देव सेना बहु भी बनी तो किसके घर की बनी है शंकर जी के गड़ एक बार देव सेना ने कार्टी के जी से कह दिया तो देखो के दूसरी जगह तो रोच की सेना की जरुत होती संकर भगवान के घर की बहु बने यह एक बार आधां कि तु सेना ला एक बार नहीं का कि तु सेना यह बड़ा पिचित्र काम होता है सहां जो बावँें सोचती है कि सुस्राल जाओं तो मेरी सास जरूर मिले मिलती नहीं तो लड़का यह सा मिलेका कि उसकी माई मर चुकी होगी है और जो वह उने सास बहुत घबराय और पिर उसको अच्छी जगदंबई मिलती है इस नहीं मिले नहीं मिले तो मिले जरूर है वो मिले तु न मिले, होता है, एक वीचारी एक लड़की थी, भगवान से रोज परातना करती थी, मेरी जहां सादी हो भोले ना, मेरी सास जरून मिले, क्योंकि मैं इस घर में मा नी देखी तु मा मा मिल जाए। अब उसकी जहां सादी होई मा सासी नी थी इसके बहुत दुख हुआ, इतना दुख हो गई कि मेरी सास नही है, मैं किससे पूछ कर सबजी बनाओ, किससे पूछ कर कपड़ पेन पूछ किससे पूछ कर तेवार मनाओ, क्या करू मैं इतने में इसने अपने पती से कहा, सुनो, यह लोहे की तगाड़ी फावड़ा रखा है, अच्छा रखा रिंदे, इतने में पत्नी गई तो सारा लोहे की तगाड़ी, फावड़ा, सब बीन कर लोहे लोहे का जित्ता समान, कुर्सी, टेबिल, सब ले गई लोहार की दुकान पर, लोहार से का वहिया, इसको गला लो और गला के लोहा की सास बना गई, अब उसने लोहे की सास बने बाले, अब लोहे की सास बनी, तो लोहे की सास बनी, जैसे ही लोहे की सास बनी, इसने कुर्सी पर उसको रख दिया, अब कुर्सी पर सास रखी, उसको साड़ी माड़ी पिनादी बढ़िया जोरदार हो, पूच प क्वें कि अगुछ था करें साथ सोजी बताओ से बिंडि कि सबजी बनाओं की गिल्की कि बनाओं अब कुई लोहे कि साज जोले कि फिर भी उन्मे अबातो पूछ पूछ के काम करे की कि आरा काम पुच पूच के कर रही हो एक दिन पती आया पती ने पूचा क्यों हो यह लोह की तगाडी रखिए भावड़ा रखा गाती रखिए लोह का समान का अगया पत्नी बोली वो तो सब में गल्वा के सास बनबलाई पती ने का पागल मुर्क जब गर में सास नहीं थी सबहां आट बनाने की का ज़र०त थी इसने अग्यां मारं कर निकाल तिया ताइस सास भो ध्याव में लोह का पुतला उसको भी फेड दिया निकल अगर से अब आने की जरुवत नहीं मेरे घर में, जा। दग के मार कर निकाल दिया। यह अपनी सास को गोदी में लेकर चली, रोती जाए, अब कहा जाओं इती अंधेरे में घर भी निया सकती माय के, क्योंकि अंधेरा बहुत हो रहा है। चोर आए तो नीचे बेट के माल बाट रहते हिस्सा, सोना चांदी सब इता सारा। इसको आ रही थी नीन, नीन के जोके में हाथ में जो सास रखी थी लोहे के टपक गई। जैसी टपकिवा लोहे की सास सोने पे गिरी, गिरते से ही। सब की सब गवरा गए चोर, चोरो ने सोचा पुलिस बाले आगए भागो जली से। सब समान चोड़के भाग गए, इसको लगा कि सास नीचे गर गई, नीचे गई तो सास तो सोने पे पड़ी थी। इसने तुरंत का बारी सासू किता माल दिया तुने और पोटली बान बंदा के लेके सास को बाजू में दबा के पोच गई। अफ दर्वाजा बजाए, दर्वाजा तो फोलो, ए जी ए जी पती आकर भुला फिर अगई। तो आएप ने तो सास ने किपता दिया! जो देख देखा देख देख में और आप और का रहा। लड़ी देख को अप्ता अब ते इन के गारी ने बंगला ने भोर ठाट बात हो गए अब ठाट बाट इनके तो हो गए पर जो पड़ोस में रहती थी उसकी आफ़त हो गए वो चिंता में मर गई इसकी अध्ता कहां से आ गया इसकी अध्ता कहसे एक दिन इसने इसको चाय पे बुला लिया क्योरी जी-जी? प्रेले तो तुमारे अतना टानी? ये इतना सामान गला के लोय की साज बन भख फिर मेरे पती लिगा घर अपट होई नीछे की सामान इट मिल गाया Це अला मेरीा सामान इसन बख अद निकल टनल Direkt कि अई की तर घू मर गई तो इता सोना ने रही अपनी ता उंगुठी तक नी दे इसने भी अपने पती से का सुन अ पती बोला हां भूल सारा लोहे का सामान गलबा के साज बनत्हूंग गरमे अपम है तो सठी त। तुम्हारी अम्मा को जान दो चूला में, मैंने बोल दिया, मैं सास बनबाओंगी लुहा की, हाओ, फिर, सुनो, तुम मुझसे जगड़ा करके मुझे दख्के मारका निकाल देना, और तुम्हारी सास को भी अठाद लुहे की सास को भी घर के बार फेक देना, ठीक है, फिर, मैं रात को, जब सास नीचे गिरेगी, गुफ सोना देगी, हाओ, जैसा जैसा बताया था, पती ने वेसा वेसा कर दिया विचारेना, तो सीधा साधा है, प्राणी, इसने दख्के मारका निकाल दिया, या पेड़ पेड़ चड़ गई, रात को चोर दिया गए, माल बाटने भी लगे, इसने सास को नीचे पतक भी दिया, चोरों ने सोचा, अगली बार पागल बन गई, अब की बान नी बनना, उपर कोई समझदारी बेठा है, हर बार माल अपना निकाल लेता है, उतार उसको नीचे, इसको नीचे उतारा पेड़ से बांदा, खूद दोचा, और ग इड़्षा की जो प्रति है, वो पनपने नहीं देती, इड़्षा की व्रति हमारी हमें पनपने नहीं देती, इसलिए इड़्षा से दूर रहे, महाराजी, देवसेना छोटी सी कन्या, वो देवसेना संकर जी के घर की बहु बनी पर कभी सेना की जरुवत ही नहीं पड़ी, संकर को क्या सेना की जरुवत? क्या जरुवत सेना की? हाँ, जब तारका सुर्के पुत्रों को तारकाच्च विदुमाली कमलाक चकी, इन तीनों को जब मारने के लिए भगवान सेना लेकर गएते, संकर भगवान, तब तेतिस कोटी देवताओं को पश्यू बना कर लेकर गएते, तो शिवजी का नहीं प बहुत पषुपति नात बढे सेना लेकर गए उसके बाद कभी भगवान संकर सेना लेकर जाते हैं तो शिप लेकर नहीं धिन जाते थे तेतिस कवटी देवताओं की कथा निकाल कर दिखना, सारे देवताओं को असुरों ने युद्ध के लिए ललकारा, पर शंकर भगवान को किसी ने युद्ध के लिए नहीं ललकारा. क्यों, सब जानते थे किशंकर भगवान से युद्ध लड़ना कथी ने, क्योंकि शंकर भगवान जब युद्ध लड़ने के लिए जाते थे, इनके भूत, प्रेथ, डाकनी, पिसाचनी, चुडेल, भयंकर, आत्माएं, प्रेथ आत्माएं सब पहली पहुच जाते थे, वो आत्माएं सबके सरीर में भरा जाती थी, एक दूसरे को लड़ा लड़ा के मार देती थी, तो संकर भगवान को कोई लड़ने बुलाता ही नहीं था, कौन बुलाएं था? यह ब्रह्मधि आमेन है शंकर भगवान, देव सेना की जरुवत शंकर भगवान को युद में चैये ही नहीं चैये बावा इंद्र neे कहा देव सेना आये, देव सेना प्रगठ हुई हजारो सेना बल तैयार करकर देव सेना इंद्र को विजय दिलाए देव सेना सभी देवताओं को विजय प्रदान कर देती इतनी प्रखरता उस देव सेना में और शंकर की अरादना में दूबीद है थे शिव की अरादना में दूबीद है थे शिव की अरादना में दूबीद तीनो लोक में तू ही तू धेशंगो बाबा मेरे बोले ता तीनो लोक में तू ही तू स्रत्था सुमल मेरा मन बिल पत्रे जीवन भी अर पत्रे करी तू धेशंगो बाबा मेरे बोले ता तीनो लोक में तू ही तू अरभ हो ले अरभ हो ले लोक में तू लोक में तू अरभ हो लोक में तू जद्धा स्वामी है तो अंतर्यामी है तो मेरे जीवन की अनिमिठ कहानी है तो जद्धा स्वामी है तो अंतर्यामी है तो मेरे जीवन की अजिवत कहानी है तो तेरी सक्ति अफ्दार तेरा पावन है द्वार तेरी पूजा ही मेरा जीवन आधार तेरी सक्ति अफ्दार तेरा पावन है द्वार तेरी पूजा ही मेरा जीवन आधार दूली तेरे छरे नौकी लेकर जीवन का उधार किया ए शंभो बाबा मेरे गोने आ इनो लोग में तू ही तू लोग में तू ही तू ही तू ही तू ही तू है लोग में तू ही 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 तू ह मन में है काम ना और मैं कुछ जानो ना जिन्दगी भर करो तेरी आराथ ना मन में है काम ना और मैं कुछ जानो ना जिन्दभी भर करो तेरी आराथ ना सुख की पहचान दे तो मुझे ग्यान दे प्रेम सब से करो ऐसा वर्दान दे तू मुझे ग्यान दे प्रेम सब से करो ऐसी पहचान दे तू ने दिया वा मेरे बल को अज्यान को ग्यान दिया थे शंभो बाबा मेरे बोले ना तीनो लोक मैं तू ही तू ए शंभो बाबा मेरे बोले ना तीनो लोक मैं तू ही तू शंभो बाबा मेरे बोले ना तीनो लोक मैं तू ही तू ए शंभो बाबा मेरे बोले ना तीनो लोक मैं तू ही तू ए शंभो बाबा मेरे बोले ना तीनो लोक मैं तू ही तू हे शम्हो बाबा मेरे भोलेना कि मैं आवलो कि मैं तू ही तू हू देव सेना, सेना कुछ तयार करकर जो अगरन ने रखे वो देव सेना कितना तप करा है देव सेना ने माराज़ा काते हैं कार्तिके जी की धर्म पतनी देव सेना शंकर भगवान के पुत्र कार्तिके को प्राप्त करने के लिए जैसे पारवती जी ने जो तब करा उससे हज्जार लाक गुना जादा तब गंगा जी करा है पारवती के तब से जादा प्रवलतब गंगा ने करा है प्रवलतब यह तो हो गई थो शंकर भगवान की अ और गंगा शे भी लाक है प्रवलतब देव सेना ने कर थाआप को पाने के ली गए प्रवलत değe data और इतना प्रवलतब देव सेना करिये तो महा पुरानख के स्कंद पुरान तो वर्णन किया गया और Shumaha Purana में भी वर्णन है लिंग पुरान के अंतरगत वी वर्णन है कि देव सेना केवल वायू गर्ण करती थी नासी का के एक चिद्र से और उसी चिद्र से वायू को छोडती थी कुछ नहीं खाती को चपाती भी नहीं काती किसी वस्तू को किसी चीज को पाने के लिए जो तप साधना करी जाती है बहुत द्यान दीजिय का महाराज ये कथा पर कि आप अपनी मनों कामना कर यदी कोई बरत कर रहे है आप अपनी मनों कामना कर कर कोई तप साधना कर रहे हैं अबरत कर रहे हैं उपवास कर रहे हैं श्यू महापुरान कता केती है उसमें से रस्तत्व को निकाल देना चाहिए अगर आप कोई बिशेष को चीजा को पानाचा चाहते हो जाएको एग और मुझे ये हुए फल ना चाहिए हमारे याँ विश्नु पुरान में जो केले के विरक्ष की पूजन बताईए विश्नु पुरान के अंतरगत केले का जो विरक्ष होता है केल का विरक्ष जिसम विरस्पति बगवान होते है तो उसका वर्णन किया गया कि केल वरक्ष की जो पूजन करी जाती है उसमें अलोना बोजन किया जाता अलोना से मतलब उसमें नमक नहीं होना जाता उसमें मीठा पड़ा हो चल जाएगा भीका होगा चल जाएगा पर उसमें नमक नहीं डाला जाता तो केवल विष्णु पुरान से मतलम नहीं है, यहां पर शिव महा पुरान कहती है कि आप किसी चीज को पाना चाते हो, आप कोई ब्रत साधना तब कर रहे हो, और उसमें आपको प्रबलता चाहिए, और वो फल आपके हाथ में होना चाहिए, तो उसके लिए रस्तत्व का त् सोला सुंबार करें, उसमें कोई रस्तत्व नहीं होता, संकट सुंबार में कोई रस्तत्व नहीं होता, कई-कई माताएं पशुपति ब्रत जो करती हैं, तो पूछती है, कि पशुपति ब्रत गुरु जी ने बताया है, सुंबार के दिन करना चाहिए, पांस सुंबार करना चाहिए, सुवेरे मंदिर में जाकर पूजन अर्चना करो, अभिशेक करो, शाम को वही थाली वापिस लेकर जाओ, उसमें छे दिये लेकर जाओ, पांच दिये मंदिर के अंदर लगा दीजिए, मीठा लेकर जाओ, उसके तीन हिस्से कर दो हिस्से मंदिर में समर्पित कर दो वहां दो, नहीजऑ ले लेकर आघ और एक दिया वापिस लेकर आओ, तब गर में प्रवेश करो राइड हिस्से में अँडर प्रवेश करें समय सीभे बाग में प्रवाजे पर दिया लगावें जlori तर बिता हैं और ज़ गर सने बहु हर अब प्रिष्न से आप आप नहीए श्रिंटमापुरान में को पशुवति बरत कहा गया उसका विधान के अणुसार, सुभा फलार करिये см को भोजन करिये। उसमें रस्टत्व का यह लगित हて हो इसमें नमक का त्याग नहीं है। इसमें नमक का यहीं है। यदि आपकी क्यों विशेश कामना है। आप कोई बहुत विशेष कामना से कर रहे हो तो फिर रस्तत्वक अत्याग कर सकते। अगर कोई विशेष कामना से आप कर रहे हो तो रस्तत्वक अत्याग सकते।